कि आज कुछ मीडिया रिपोर्ट्स के माध्यम से पता चला है कि केंद्र सरकार ने कल चुप चाप बहुत ही गोपनिय तरीके से दिल्ली में चुनी हुई सरकार के जो मुख्यमंत्री होते हैं मंत्री होते हैं चुनी हुई सरकार के मुख्यमंत्री और मंत्री के अधिकार कम कर करके पूंको छीनके एलघी को देने का एक कानून पास किया है कल कैबिनेट ने दिल्ली की सरकार को बनाने का जो कानून है जिसे dien蹟ी एक्ट कहते हैं उसमें बंदलाव करके किंध इसर्कार अब हैंrael जी को इतनी पावर देने जारी है कि वो दिल्ली की चुनी終 papyr के काम रोख सके दिल्ली की चुनी हुई सरकार के पास अब निढ़ने लेने की शक्ती नहीं होगी यो फो फोर और बहुत ही गोपनिये तरीके से बहुत चुपचाप खुफिया तरीके से कल इन्होंने यह कैबिनेट में कानून लेके आये और उसको पास किया केंद्र सरकार का जो ये कदम है वो लोकतंत्र में लोकतंत्रिक तरीके से जनता दौरा चुनी गई सरकार की पावर कम करने का जो कदम है ये लोकतंत्र के आत्मा के खिलाफ तो ही है ये समविधान के भी खिलाफ है समविधान में साफ साफ लिखा हुआ है कि दिल्ली में एक चुनी हुई सरकार होगी और उसके पास में तीन सब्जेक्ट को छोड़के सारे काम पर तीन मुद्दों को छोड़के पुलिस, जमीन, और पब्लिक और इन तीन चीजों को छोड़के दिल्ली की चुनी हुई सरकार दिल्ली की चुनी हुई विधान सभा सारे मसलों पर निर्णे ले सकेगी और सारे मसलों पर गवर्मेंट चला सकेगी इस बात को 2015 में सबको याद होगा कि किस तरह से तब बीजेपी की चुनी हुई सरकार ने एलजी के माध्यम से मनमाने तरीके से समविधान में लिखे होने के बावजूद इंटर्परेट किया कि नहीं नहीं सेंट्रल गवर्मेंट चलाएगी दिल्ली की सरकार को फिर जब हम सुप्रीम कोर्ट में गए तो सुप्रीम कोर्ट की कॉंस्टिट्यूशन बेंच ने कहा सुप्रीम कोर्ट की समविधानिक बेंच ने समविधान में लिखे हुए को और इसपर्ष्ट करते हुए कहा कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार और दिल्ली की चुनी हुई विधान सभा इसके पास में तीन स 대해서 को छोड़ के पुलिस, लेंड एन पब्लिक ओडर इन को छोड़ के हर मामले में फैसले लेने का धिकार est ये निन्रें लेंगे कि दिल्ली की भिज़ली कैसे चलेगी, बसे कैसे चलेंगी, स्कूल कैसे चलेंगे, एस्पताल कैसे चलेंगे, ये सब चुनी हुई सरकार मिनने लेगी, और इस बात को सम्विधान की पीठ ने, पांच जज़ों की बेंच ने बहुत इस प्रष्ट तरीके से की सम्विधान में क्या लिखा है उसकी व्याख्या कर दी, अब उस इनफॉर्मिशन जाएगी सरकार के लिए हुए फैसलों की, फैसला सरकार लेगी, चुनी हुई सरकार लेगी और उसकी इनफॉर्मिशन लजी को जाएगी, ये सम्विधानिक बेंच ने सम्विधान की व्याख्या करते हुए साफ साफ लिखा है, लेकिन अब केंदर की भार प्रश्था के उलट जाते हुए ये फैसला लिया है कि केंद्र सरकार की जो दिल्ली में दिल्ली की चुनी हुई सरकार होने के बावजूद LG के हाथ में पावर होगी निड़ने लेने की decision लेने का अधिकार जो है वो LG के हाथ में होगे ये एक तरह से भारतिय जन्ता पार्टी पिछले दर्वाजे से दिल्ली की जन्ता पे शासन करना चाह रही है तीन बार दिल्ली का चुनाव हार चुकिये भारती जिन्ता पार्टी दिल्ली की जन्ता ने तीन चुनावों में कहा है कि हमको भारती जिन्ता पार्टी की गवर्नेस नहीं चाहिए दिल्ली में पिछले दर्वाजे से आकते दिल्ली के जन्ता की गवर्नेंस को चलाना चाहते हैं इसका सब से बड़ी नुकसान ही होगा कि दिल्ली की सरकार ने जस तरह के जन्ता के पक्षा के फैसले लिए जन्ता के हित में जो शांदार काम किए उन सब के बारे में फैसला लेने का अधिकार फिर बीजेपी को मिल रहा है पिछले दर्वाजे से इसि दी दिल्ली चुनि हुई सरकार कहे गी हमको सकुल बनाने सरकारी स्कुल अच्छे करने भारती भारतेस ज Swiss फीस में बढ़ने देनी भारतीय जनतापाटि कि खुले आहम उप्रफाइट स्कूल की पढ़व हाथी है दिल्ली की चुनी हुई सरकार कहेगी महला क्लिनिक बनानी है भारती जिनता पार्टी की कहती है कि महला क्लिनिक ठीक नहीं है दिल्ली की चुनी हुई सरकार कहेगी सरकारी अस्पतालों को ठीक करो भारती जिनता पार्टी पिछले दर्वाजे से कहेगी नहीं सरकारी अस्पता से भावर्ते जनता पार्टी क्याहिए कि दिल्ली जन्ता को मुफ्स बिजली मिलनीमिंद ए कि दिलए से लोगों को पानी फेलिए बी पिने का पानी तो लोगों को डिलाने कीAH साफ यह कहेंगे नहीं पानी पर पैसा कमाना चाहिए दिल्ली की चुनिहुई सरकार कहेगी कि बसों में महिलाओं के लिए फ्री आत्रा होनी चाहिए यह कहेंगे हम तो इसके खिलाफ हैं यह तो नहीं होना चाहिए आपको याद होगा कि पांच साल पहले 2015 में जब तक सुप् इस पश्क नहीं किया था कि सम्विधान में जो लिखा हुआ है उसमें दिल्ली की चुनिहुई सरकार के पास दिखा रहे हैं तब तक इन्होंने हमारे सारे काम रोकनी कोशिश की थी इन्होंने CCTV रोक के रखे भारती जिन्ता पार्टी ने इन्होंने महला क्लिनिक की फाइल लेना सुरू किया तो उसके बाद काम ध्रादर होए आप देखो महला क्लिनिक बनते चले गए सारे जगें सीची टीवी लग गए बिजली फ्री हो गई पानी फ्री हो गया महिलाओं में के लिए बसे फ्री हो गई सरकारी स्कूल और शांदार होते चले चले गया नई करानून लेके आए जिए जो ना सिर्फ लोगतन्त्र के खिलाफ है जो ना सिर्फ की जनता की मर्जी के खिलाफ है कि लिए पिश्ले दिल्ली को चलाने के कोशिश कर रहे हैं दिल्ली में विजली कैसे होगी दिल्ली में पानी कैसा होगा दिल्ली में स्कूल कैसे होंगे दिल्ली में स्पताल कैसे होंगे यह सब दिखाने कोशिश कर रहे हैं यह तो समयदान के खिलाफ है और जनता की मर्जी के खिलाफ है यह बहुत ही खुफिया तरीके से एमेंडमेंट किये हैं लेकिन जो मोटे तोर पर मीडिया रिपोर्ट्स में आया है कि दिल्ली की चुनी हुई सरकार की पावर कम करके एल जी साब के पास में पावर दी जाएंगी ये लोकतंत्र के खिलाफ है सम्विधान में लिखा हुआ है उस इस के खिलाफ है सरब आविक क्या आप लोगों का से अपने आगा या नहीं कर लें इसके बाद लिखनेंगे और दीखनेओं